और वेरी गुड मॉर्निंग दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। आज हम इस वीडियो में आपको टॉप फाइव ऐसे मैथ बताएंगे जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है उन लोगों के लिए जो बिहार दरोगा, यूपी दरोगा और रेलवे एनटीपीसी और railway_group_d की तैयारी कर रहे हैं। तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है, वीडियो में शुरू से लेकर अंत तक बने रहिएगा। तो चलिए अपने पहले सवाल को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से निवेदन है कि जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ घंटे के बेल आइकन को दबा दें जिससे आपको समय-समय पर नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं। हमारा पहला सवाल है कि छप्पन रुपया प्रति केजी की चाय को बिरासी रुपया प्रति केजी की चाय के साथ किस अनुपात में मिलाया जाए कि मिश्रण का क्रय मूल्य सड़सठ रुपया प्रति केजी हो जाए। देखिए देखिए फ्रेंड्स, ये जो सवाल है आपका मिक्सर से है और काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल है, एग्जाम में बार-बार पूछा जाता है। तो चलिए इस सवाल को हम बनाते हैं। इस सवाल में आपको करना कुछ भी नहीं है। ये देखिए आपको दो मूल्य दिया गया है, एक छप्पन रुपया और एक बेरासी रुपया प्रति केजी। आप दोनों मूल्य को लिख लीजिए, एक छप्पन रुपया वाला है और एक बेरासी रुपया वाला है। जब दिए गए मूल्य का एक एवरेज मूल्य दिया जाए, जब भी कोई वस्तु हो, जैसे दो वस्तु है उसका कोई एवरेज मूल्य हो, तो एवरेज मूल्य को हमेशा बीच में लिखा जाता है। तो इसमें आपको जो मिश्रण का जो है बता रहा है कि दो उसका जो क्रय मूल्य जो है वो सड़सठ रुपये हो जाए, तो ये उसका एवरेज मूल्य है। दोनों को मिला देने पर किस अनुपात में मिलाएं कि उसका जो है एक एवरेज मूल्य सड़सठ रुपया हो जाए। तो जो एवरेज मूल्य है उसको हम बीच में लिखते हैं और सिंपली जब इसको हम घटाते हैं तो बड़ा में छोटा को ही घटाया जाता है। एक बार आप इस तरह से घटाइए और एक बार अपोजिट घटाइए, यानी दोनों अपोजिट घटता है, एक बार ऊपर से नीचे, एक बार नीचे से ऊपर। तो हम यहाँ पे एक बार पहले सड़सठ में छप्पन को घटाते हैं। जब हम सड़सठ में छप्पन को घटाएंगे तो हमें यहाँ पर ग्यारह प्राप्त होगा और जब हम बेरासी में सड़सठ को घटाएंगे तो हमें ये पंद्रह प्राप्त होगा। तो ये जो हमारा नीचे में जो रेशियो निकल कर आता है यही हमारा क्वांटिटी का रेशियो होता है, ठीक है। और इसी प्रकार हम कह सकते हैं कि जब हम छप्पन रुपया और बेरासी रुपया वाली चाय को पंद्रह रेशियो ग्यारह के अनुपात में मिलाएंगे तो उसका जो एवरेज मूल्य हो जाएगा वो सड़सठ रुपया प्रति केजी हो जाएगा। इसलिए हमारा जो आंसर होगा वो पंद्रह रेशियो ग्यारह होगा। चलिए हम दूसरे सवाल की ओर चलते हैं। तो फ्रेंड्स हमारा दूसरा सवाल है कि दो व्यक्ति क्रमशः बारह किलोमीटर तथा पंद्रह किलोमीटर की चाल से एक समान दूरी तय करता है। एक व्यक्ति दूसरे से तीस मिनट का अधिक समय लेता है, तो दूरी ज्ञात करें। चलिए फ्रेंड्स इस सवाल को बनाते हैं। हमने माना कि कोई व्यक्ति ए है और उसकी चाल दिया गया है बारह किलोमीटर प्रति घंटा। हमने माना कि दूसरा व्यक्ति जो है वो बी है और उसकी चाल जो दी गई है वो है पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा।
तो यहाँ पर आपसे दूरी पूछा गया है, तो यहाँ पर जो है हम दूरी को इन दोनों का एक एलसीएम लेकर के दूरी को मान लेना है। तो जब हम 12 और 15 का एलसीएम लेंगे तो हमारा जो दूरी यहाँ हो जाएगा वो 60 हो जाएगा। ठीक है, ये 60 दूरी जो है वो मानी हुई है, इसे आप ध्यान में रखेंगे। तो जब 60 किलोमीटर की दूरी हो और ये 12 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से चलेगा तो उसको समय कितना लगेगा, 5 घंटा का समय लगेगा। उसी प्रकार जब दूरी 60 किलोमीटर हो और बी की स्पीड जब 15 किलोमीटर प्रति घंटा हो तो इसे बी को तय करने में इसे 4 घंटा लगेगा। हम देख पा रहे हैं कि ए जो है वो बी से एक घंटा अधिक समय ले रहा है। कितना ले रहा है? एक घंटा अधिक समय ले रहा है। और सवाल में कहा गया है कि एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति से 30 मिनट अधिक समय लेता है। तो यहाँ पर 30 मिनट अधिक ले रहा है, यहाँ पर एक घंटा अधिक ले रहा है। तो ये मिनट में है तो हम यहाँ पर 60 मिनट लिख सकते हैं, एक घंटे को 60 मिनट। तो 60 मिनट मेरे अनुसार जो है 60 मिनट अधिक ले रहा है, जबकि सवाल के अनुसार कितना ले रहा है, 30 मिनट अधिक ले रहा है। सवाल के अनुसार 30 मिनट अधिक समय ले रहा है। तो ये मेरे अनुसार 60 मिनट है, सवाल के अनुसार 30 मिनट है, तो ये इसका कितना है, वन बाय टू है, यानी कि हाफ है, आधा है। इसी प्रकार से जो हमारा दूरी जो है, जब मेरा समय आधा होगा तो दूरी भी हमारा 60 किलोमीटर जो हम माने हैं वो 60 किलोमीटर ना होकर के वो भी आधा हो जाएगा 30 किलोमीटर, और यही हमारा आंसर होगा। चलिए हम तीसरे सवाल की ओर चलते हैं। हमारा तीसरा सवाल है कि 180 मीटर तथा 220 मीटर लंबी दो रेलगाड़ी विपरीत दिशाओं में क्रमशः 40 किलोमीटर तथा 50 किलोमीटर की गति से एक दूसरे को कितनी देर में पार कर जाएगी। देखिए दो रेलगाड़ी है, एक की लंबाई है 180 मीटर और दूसरी की लंबाई है 220 मीटर। दोनों जो है वो विपरीत दिशा से आ रही है, एक इधर से आ रही है और एक इधर से आ रही है। जब दो रेलगाड़ी एक दूसरे को पार करती है तो वो दोनों अपनी ही दूरी को तय करती है। तो यहाँ पर दोनों का जो दूरी है, दोनों की लंबाई जो है वो ऐड हो जाएगी। तो कुल दूरी में, कुल दूरी जो है हमारा 180 प्लस 220 बराबर 400 मीटर हो जाएगा। ठीक है, चलिए जब दूसरी बात कि जब ट्रेन अपोजिट साइड से आती है, जब ट्रेन अपोजिट साइड से हो, विपरीत दिशा में हो, तो दोनों का स्पीड जो है वो प्लस हो जाता है। दोनों का स्पीड क्या हो जाता है, प्लस हो जाता है। तो यहाँ पर जब हमारा चाल होगा, वो चाल होगा वो 40 किलोमीटर प्लस 50 किलोमीटर टोटल हो जाएगा 90 किलोमीटर प्रति घंटा।
लेकिन यहाँ पर हमारी जो दूरी दी गई है वो मीटर में है और चाल जो है वो किलोमीटर प्रति घंटा में है, तो हमें इसको स्पीड को जो है वो मीटर प्रति सेकंड में बदलना होगा। तो मीटर प्रति सेकंड में बदलने के लिए पाँच बटे अठारह से गुना कर देते हैं, तो अठारह से कट जाएगा पाँच बार में, तो यहाँ पे हो जाएगा पच्चीस मीटर प्रति सेकंड। ये हमारा स्पीड निकल कर आ गया। अब हमें सवाल में कहा गया है कि वो दोनों एक दूसरे को कितनी देर में पार कर जाएगी, यानी कि हमें समय निकालना है। तो समय बराबर हमारा फॉर्मूला होता है, समय बराबर हमारा फॉर्मूला होता है दूरी बटा चाल। तो कुल दूरी है हमारा 400 मीटर, जो उन दोनों की ट्रेन की लंबाई है, और हमारा स्पीड जो है वो है 25 मीटर प्रति सेकेंड। तो 25 से ये कट जाएगा 16 बार में, और हमारा सही जवाब होगा 16 सेकेंड, यानी कि 16 सेकेंड में दोनों एक दूसरे को पार कर जाएगी। चलिए हम चौथे सवाल की ओर चलते हैं। तो फ्रेंड्स हमारा चौथा सवाल है कि एक व्यक्ति शांत जल में चाल जो है व्यक्ति की 10 किलोमीटर प्रति घंटा है, और यदि धारा की चाल 6 किलोमीटर प्रति घंटा हो तो धारा के विपरीत तथा धारा के साथ उस व्यक्ति की चाल को ज्ञात करना है। देखिए इस सवाल को समझने के लिए आपको चलिए एक डायग्राम बना देते हैं। ये मान लीजिए ये धारा है, एक नदी की धारा है, नदी हमेशा ढाल की ओर चलती रहती है, तो ये ये धारा की दिशा है, धारा की दिशा इस दिशा में है। तो जब कोई व्यक्ति, कोई भी व्यक्ति, देखिए ये धारा की कोई स्पीड होगा, पानी जो बह रहा है उसका भी कोई स्पीड होगा। मान लेते हैं पानी की स्पीड जो है कितना है वो सिक्स किलोमीटर प्रति घंटा है। लेकिन जब कोई व्यक्ति है, कोई व्यक्ति है, कोई व्यक्ति जो है इस पर तैरेगा तो जो वो धारा की दिशा के साथ चलेगा तो क्या होगा, उसका स्पीड बढ़ जाएगा, ठीक है ना। एक तो धारा की चाल है, पानी भी बह रहा है और ऊपर से वो भी हाथ पैर चलाएगा तो उसका स्पीड बढ़ जाएगा। यानी कि धारा की दिशा में, धारा की दिशा में जो चाल होगा, धारा की दिशा में जो चाल है वो क्या होगा, व्यक्ति की चाल, व्यक्ति की चाल अब प्लस धारा की चाल ऐड हो जाएगी, ठीक है, दोनों ऐड हो जाएगी। लेकिन अगर धारा के विपरीत अगर बात करें, धारा की अगर विपरीत बात करें तो विपरीत में क्या होता है, ये इसका धारा विरोध करता है। इधर से अगर व्यक्ति जा रहा है, उधर से धारा आ रही है तो उसका विरोध करता है। तो यहाँ पर जो विपरीत में क्या हो जाएगा, व्यक्ति की चाल जो होगी वो माइनस हो जाएगा धारा में, ठीक है, अपोजिट हो जाता है। तो चलिए इसे, इस सवाल को अब हम बनाते हैं। तो इस सवाल में कहा गया है कि व्यक्ति की जो चाल है वो 10 किलोमीटर प्रति घंटा है और धारा की चाल 6 किलोमीटर प्रति घंटा है, तो धारा के विपरीत और धारा के साथ उस व्यक्ति की चाल क्या होगी। देखिए सबसे पहले हम निकालते हैं धारा के साथ, धारा के साथ। देखिए धारा के साथ व्यक्ति की चाल कितना है 10 किलोमीटर प्रति घंटा और धारा की चाल कितना है 6 किलोमीटर प्रति घंटा। तो टोटल जो स्पीड दोनों ऐड हो जाएगा और वो टोटल मिलके हो जाएगा 16 किलोमीटर प्रति घंटा। लेकिन अगर धारा के विपरीत अगर हम उसकी चाल ज्ञात करें, धारा के विपरीत तो पहले तो उसका 10 किलोमीटर चाल है, लेकिन धारा के अगर विपरीत जाएगा तो यह धारा उसको विरोध करेगी, तो ये हो जाएगा 10 माइनस छः यानी कि 4 किलोमीटर प्रति घंटा, और यही हमारा आंसर होगा। तो चलिए हम पाँचवें सवाल की ओर चलते हैं। हमारा पांचवा सवाल है कि ए अकेला किसी कार्य को 20 दिन में कर सकता है और बी अकेला 30 दिन में कर सकता है, दोनों मिलकर उस कार्य को कितने दिन में पूरा करेंगे। हमें ए का कार्य क्षमता जो है वो दिया गया है कि ए किसी कार्य को 20 दिन में और बी उसी कार्य को 30 दिन में पूरा कर लेगा। हमारे पास जो है टोटल कार्य हमें पता नहीं है, इसलिए टोटल कार्य को हमें इन दोनों का एलसीएम लेकर के मान लिया करते हैं। तो 20 और 30 का जब हम एलसीएम लेंगे तो वो हो जाएगा 60। टोटल कार्य 60 है और ये 20 दिन में समाप्त कर लेता है, तो हमें ये निकालना है कि पर डे यानी कि डेली वो कितना कार्य कर सकता है। तो टोटल कार्य 60 है और ये 20 दिन में समाप्त करेगा तो वो पर डे कितना कार्य करेगा, पर डे 3 कार्य करेगा। अब बी की बात करें, बी जो है वो कार्य को 30 दिन में समाप्त कर लेता है, टोटल कार्य 60 है तो वो पर डे कितना कार्य कर रहा है, पर डे 2 कार्य कर रहा है। अब हम देखिए यहाँ पर आपको बताना चाहते हैं कि ए जो है वो एक दिन में 3 कार्य कर रहा है, बी जो है वो एक दिन में 2 कार्य कर रहा है। अगर इन दोनों को बोला जाए कि एक साथ कार्य करो तो दोनों जो है वो एक दिन में कितना कार्य करेंगे, 5 कार्य करेंगे, एक दिन में 5 कार्य करेंगे। अच्छा, टोटल कार्य जो है हमारा है कितना, 60, और 5 कार्य करते हैं एक दिन में दोनों मिलकर, तो उसे टोटल समय कितना लगने वाला है, 12 दिन, और यही हमारा आंसर होगा। उम्मीद करते हैं दोस्तों आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।